नमस्कार दोस्तों, ERUDENCE में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं इस वीडियो में अलंकार को डिस्कस करूंगा। अलंकार क्या होते हैं, अलंकार की परिभाषा आचार्य वामन के अनुसार जो किसी वस्तु को अलंकृत करे वह अलंकार है। जिस प्रकार आभूषण स्वर्ण से बनते हैं, उसी प्रकार अलंकार भी स्वर्ण सुंदर वर्णों से बनते हैं। आचार्य दंडी के अनुसार काव्य शोभाकरान धर्मान अलंकारान पृच्छ्यते, अर्थात काव्य के शोभाकारक धर्म अलंकार कहलाते हैं। हिंदी के कवि केशवदास एक अलंकारवादी कवि हैं। अलंकार के भेद। अलंकार के तीन भेद हैं: शब्दालंकार, शब्द पर आश्रित अलंकार, अर्थालंकार, अर्थ पर आश्रित अलंकार, उभयालंकार, आधुनिक काल में पाश्चात्य साहित्य से आए अलंकार। शब्दालंकार के भेद। किसके? शब्दालंकार के भेद। अनुप्रास, यमक, श्लेष, पुनरुक्ति, पुनरुक्तिवदाभास, वक्रोक्ति, वीप्सा इत्यादि शब्दालंकार के प्रमुख भेद हैं। अर्थालंकार के भेद। उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, उपमेयोपमा, अतिशयोक्ति, दृष्टांत, विरोधाभास, विभावना, विशेषोक्ति, असंग असंगति, अन्योक्ति इत्यादि अर्थालंकार के प्रमुख भेद हैं। उभयालंकार के भेद। मानवीकरण, ध्वन्यर्थ, व्यंजना, विशेषण, विशेष्य उभयालंकार के भेद हैं। प्रमुख अलंकार और उनके उदाहरण। शब्दालंकार। अनुप्रास परिचय। अनुप्रास का परिचय देखिए। वर्णों की आवृत्ति को अनुप्रास कहते हैं। किसकी? वर्णों की जहाँ पुनरावृत्ति हो उसे अनुप्रास अलंकार कहते हैं। मुदित महीपत मंदिर आए, सेवक सचिव सुम सुमंत्र बुलाए। यहाँ पे साकी स्पष्टीकरण देखते हैं इसका। यहाँ पर पहले पद में माँ, पहले पद में माँ वर्ण की आवृत्ति और दूसरे पद में सा की आवृत्ति भी है, तो इसलिए इसमें अनुप्रास अलंकार है। अनुदाहरण। चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही थी जल थल में। यहाँ पे चा वर्ण की आवृत्ति भी है। किसकी? चा की। चा चा चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही थी जल थल में। यहाँ पर चा वर्ण की आवृत्ति भी, तो इसीलिए यहाँ पर अनुप्रास अलंकार होगा।
अनुप्रास अलंकार के भेद। अनुप्रास अलंकार के पाँच भेद हैं। छेकानुप्रास, वृत्त्यनुप्रास, लाटानुप्रास, अनत्यानुप्रास, श्रुत्यानुप्रास। छेकानुप्रास को देख लेते हैं। जहाँ अनेक व्यंजनों की आवृत्ति स्वरूप और क्रम से एक बार हो, वहाँ छेकानुप्रास होता है। जैसे रीझी रीझी रहीसी रहीसी हँसी हँसी उठे, साँसें साँसें भर आँसू भरी कहात दही दही। स्पष्ट यहाँ रीझ रीझी रहीस रहीसी हँसी हँसी और दही दही में छेकानुप्रास है, क्योंकि व्यंजन वर्णों की आवृत्ति उसी क्रम और रूप में हुई है। दूसरा उदाहरण देखते हैं। बदऊ गुरु पद पदुम परागा, सुरचु सुहास सरस अनुरागा। स्पष्टीकरण। यहाँ पद और पदों में छेकानुप्रास है, क्योंकि पा और द वर्ण की आवृत्ति क्रम से एक बार हुई है। वृत्त्यानुप्रास। जहाँ एक व्यंजन की आवृत्ति एक या अनेक बार क्रम से हो, वहाँ वृत्त्यानुप्रास होता है। सपने सुनहले मन भाए, यहाँ सा वर्ण की आवृत्ति एक बार क्रम से हुई है। तरनी तनुजा तट तमाल तरवर बौछाए, यहाँ ता वर्ण की आवृत्ति अनेक बार क्रम में क्रम से हुई है। शेष शेष महेश गणेश दिनेश सुरे सहु जाहि निरंतर गावे, यहाँ सा वर्ण की आवृत्ति अनेक बार हुई है। लाटानुप्रास। जब एक शब्द या वाक्य खंड की आवृत्ति उसी अर्थ में हो पर तात्पर्य या अन्वय में भेद हो तो वहाँ लाटानुप्रास होता है। उदाहरण देखते हैं। वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। इसमें मनुष्य शब्द की आवृत्ति हुई है और दोनों का अर्थ आदमी है, पर तात्पर्य या अन्वय में भेद है। पहला मनुष्य कर्ता है और दूसरा संप्रदान कारक। तेग बहादुर हाँ वे ही थे गुरु, पदवी के पात्र समर्थ। तेग बहादुर हाँ वे ही थे गुरु, पदवी थी जिनके अर्थ। पूत सपूत तो क्यों धन संचय, पूत कपूत तो क्यों धन संचय। पराधीन जो जन नहीं स्वर्ग नरक या तात हेतु, पराधीन जो जन नहीं स्वर्ग नरक ता हेतु।
लड़का तो लड़का ही है। अब यमक अलंकार देखते हैं। जब किसी शब्द की एक बार आवृत्ति हो और दोनों का अर्थ अलग हो तो वहाँ पर यमक अलंकार होता है। उदाहरण, कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिकाय, बाखाए बौराए जग या पाए बौराए जग। स्पष्टीकरण, यहाँ पर कनक शब्द की आवृत्ति हुई। एक कनक का अर्थ है सोना और दूसरे कनक का अर्थ है धतूरा। सजना है मुझे सजना के लिए। स्पष्टीकरण, सजना शब्द की एक बार आवृत्ति। श्रृंगार करना, दूसरे में पति। सजना है, सजना मतलब श्रृंगार करना, दूसरे में सजना के लिए, पति के लिए। काली घटा का घमंड घटा। काली घटा का घमंड घटा। स्पष्टी घटा शब्द की एक बार आवृत्ति है। काली घटा बादल और घटा मतलब कम होना, दूसरा बार जो घटा घमंड घटा कम होना। तीन बेर खाती थी वे तीन बेर खाती थी। स्पष्टीकरण, बेर शब्द की आवृत्ति। खाने वाली बैर और पहर। तरड़ी के ही संग तरण तरंग में, तरड़ी डूबी थी हमारी ताल में। स्पष्टीकरण, तरड़ी शब्द की एक बार आवृत्ति। एक का अर्थ है सूर, जबकि दूसरे का अर्थ है नाव। एक का अर्थ क्या है? सूर है, दूसरे का अर्थ नाव है। तो पर तो पर बैरो उर्वशी सुनी राधिके सुजान, तू मोहन के उर्वशी है उर्वशी समान। स्पष्टीकरण, यहाँ पर उर्वशी शब्द का प्रयोग तीन बार हुआ है और तीनों अर्थों के अर्थ भिन्न भिन्न हैं, अतः यमक अलंकार है। उर्वशी मतलब अप्सरा के अर्थ में, उर्वशी हृदय में बसने वाली राधा के अर्थ में, उर्वशी अप्सरा के समान अर्थ में। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। सूर सूर तुलसी शशि उड़गन के सौदास। सूर शब्द की एक बार आवृत्ति हुई है, सूर, और दूसरा सूर कवि सूरदास। खग कुल कुल सा बोल रहा। स्पष्टीकरण, कुल शब्द की आवृत्ति एक बार हुई है तथा दोनों बार भिन्न भिन्न है, अतः यहाँ यमक अलंकार है। कुल मतलब पक्षी समुदाय के अर्थ में और दूसरा कुल का कुलकुल की मीठी आवाज के अर्थ में। अब देखते हैं श्लेष अलंकार। श्लेष अलंकार परिचय। श्लेष का अर्थ है चिपका हुआ। श्लेष का क्या अर्थ है? चिपका हुआ। जब एक शब्द में एक से अधिक अर्थ जुड़े हों तो उसे श्लेष अलंकार कहते हैं। उदाहरण देखते हैं।
रहमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, पानी गहना उबरे मोती मानुष चून। यहाँ देखिए मोती का अर्थ है चमक, मानुष का प्रतिष्ठा, चून का मतलब जल। माया महाठगनी हम जानी, तिरगुन फांस लिए कर डोले बोले माधुरी वाणी। स्पष्टीकरण, यहाँ पर त्रिगुण शब्द के दो अर्थ हैं। तीन धागों वाली रस्सी, तीन गुण, सत्व, रजस और तमस। चिरजीवो जोरी जुरै क्यों न सनेह गंभीर, को घटी ये वृषभानुजा वे हलधर के वीर। स्पष्टीकरण, यहाँ वृषभानुजा और हलधर के वीर श्लिष्ट शब्द हैं, जिनसे बिना आवृत्ति के ही भिन्न भिन्न अर्थ निकलते हैं। वृषभानुजा से वृषभानु की बेटी राधा और वृषभ की बहन गाय का तथा हलधर के वीर से कृष्ण बलदेव के भाई और सांड बैल के भाई का अर्थ निकलता है। अर्थालंकार, क्या अर्थालंकार? विभावना परिचय, जहाँ बिना कारण के ही कार्य हो वहाँ विभावना अलंकार होता है। उदाहरण, बिनु पद चले सुनय बिनु काना, कर बिनु करम करे विधि नाना, आनन रहित सकल रस भोगी, बिनु वाणी बक्ता बड़। यहाँ पैर बिना चलना, कान बिना सुनना और बिना हाथ के कार्य होना इत्यादि कार्य बिना कारण ही संपादित हो रहे हैं, अतः विभावना अलंकार है। असंगति परिचय, कारण और कार्य में संगत का अभाव, कारण कहीं और कार्य कहीं असंगत अलंकार कहलाता है। उदाहरण, दृक उरझत टूटत कुटुम, दृक उरझत टूटत कुटुम। यहाँ उलझती है आंखें, अतः टूटना भी उन्हीं ही चाहिए, पर टूटता है कुटुंब से संबंध। हृदय घाव मेरे पीर रघुवीरे। स्पष्टीकरण, घाव लक्ष्मण के हृदय में लगी है, अतः पीड़ा भी लक्ष्मण के हृदय में होना चाहिए, लेकिन राम को हो रही है, लेकिन राम को पीड़ा हो रही है। हृदय घाव मेरे वीर रघुवीर।
असंगति अलंकार। अब देखते हैं विशेषोक्ति अलंकार। विशेषोक्ति, जहाँ कारण के होने पर भी कार्य न हो वहाँ विशेषोक्ति अलंकार होता है। जैसे पानी बिच मीन प्यासी, मोहि सुनी सुनी आवे हांसी। इस पर यहाँ पर मीन मछली पानी के बीच भी प्यासी है, अतः यहाँ कारण पानी होते हुए भी कार्य प्यास बुझाना नहीं हो रहा है। नीर भरे नित प्रति रहे तऊ न प्यास बुझाए। नीर भरे नित प्रति रहे तऊ न प्यास बुझाए। स्पष्टीकरण, जल से भरे रहने पर भी इन नेत्रों की प्यास कभी बुझती ही नहीं। प्यास बुझाने का साधन जल उपस्थित है, किंतु प्यास फिर भी नहीं बुझती, अतः यहाँ विशेषोक्ति अलंकार है। अतिशयोक्ति। परिचय। अतिशयोक्ति का अर्थ है बढ़ा चढ़ाकर कहना। जहाँ किसी वस्तु का बढ़ा चढ़ाकर वर्णन किया जाए वहाँ अतिशयोक्ति अलंकार होता है। आगे नदियाँ पड़ी अपार, घोड़ा कैसे उतरे पार। राणा ने सोचा इस पार, तब तक चेतक था उस पार। स्पष्टीकरण, यहाँ राणा के घोड़े चेतक का बढ़ा चढ़ाकर वर्णन किया गया है। लहरें व्योम चूमती उठती, देख लो साकेत नगरी है यही, स्वर्ण से मिलने गगन में जा रही। नेक्स्ट, बांधा था विधु को किसने इन काली जंजीरों से, मणि वाले फड़ियों का मुख क्यों भरा हुआ हीरों से। इस सब में कौन सा अलंकार? विशेषोक्ति अलंकार है। अब देखते उपमा अलंकार, जो बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछा जा जाता है। दो वस्तुओं में समान धर्म के प्रतिपादन को उपमा कहते हैं। उपमा का अर्थ है समता, तुलना या बराबरी। उपमा के लिए चार बातें आवश्यक हैं। क्या? उपमेय, उपमान, समानतावाचक पद, समान धर्म। ये चार बातें इंपॉर्टेंट हैं। अब देख लेते हैं उपमेय क्या होता है। जिसकी उपमा दी जाए अर्थात जिसका वर्णन हो रहा हो वो उपमेय कहलाता है। उपमान क्या होता है? जिससे उपमा दी जाए, जिससे उपमा दी जाए। समानतावाचक पद ज्यों सम, सा, सी, तुल्य, नाई आदि इत्यादि। समान धर्म, उपमेय और उपमान के समान धर्म को व्यक्त करने वाला शब्द। नवल सुंदर श्याम शरीर की सजन नीरद सी कल कांति थी।
स्पष्टीकरण। कांति उपमेय नीरद उपमान सी समानतावाचक पद कल समान धर्म। हरिपद कोमल कमल से। नेक्स्ट, राम का मुख कमल के समान सुंदर है। मुख चंद्र सा सुंदर है। पीपर पात सरस मंडोला। ये एग्जाम्पल है श्लेष अलंकार के। अब रूपक अलंकार देखते हैं। रूपक रूपक अलंकार परिचय। उपमेय या उपमान का आरोप या उपमान और उपमेय का अभेद ही रूपक है। इसके लिए तीन बातों का होना आवश्यक है। उपमेय को उपमान का रूप देना, वाचक पद का लोप, उपमेय का भी साथ साथ वर्णन। उदाहरण, बीती विभावरी जागरी, अंबर पनघट में डुबो रही, तारा घट ऊषा नागरी। स्पष्टीकरण। यहाँ अंबर, तारा और ऊषा जो उपमेय हैं, पर क्रमशः पनघट, घट और नागरी जो उपमान है का आरोप हुआ है, वाचक पद नहीं आए और उपमेय प्रस्तुत तथा उपमान अप्रस्तुत दोनों का साथ साथ वर्णन हुआ है। उत्प्रेक्षा अलंकार। परिचय। उपमेय में उपमान की संभावना बोधक शब्द मनु, मानो, जनु, जानो, मनहु, जनहु। उदाहरण, मुख मानो चंद्रमा है, मुख मानो चंद्रमा। स्पष्टीकरण। यहाँ मुख उपमेय को चंद्रमा उपमेय मान लिया गया है, अतः उत्प्रेक्षा अलंकार है। फूले कास सकल मई छाई, जनु वर्षा ऋतु प्रकट बढ़ाई। अन्योक्ति अलंकार। परिचय। अप्रस्तुत प्रतीकों के माध्यम से प्रस्तुत का वर्णन अन्योक्ति अलंकार कहलाता है। नहीं पराग नहीं मधुर मधु, नहीं विकास यही काल, अली कली ही सो बंधो, आगे कौन हवाल। स्पष्टीकरण। यहाँ भ्रमर और कली का प्रसंग अप्रस्तुत विधान के रूप में है, जिसके माध्यम से राजा जय सिंह को सचेत किया गया है। दृष्टांत। परिचय। यहाँ उपमेय और उपमान तथा उनके साधारण धर्मों में बिंब प्रतिबिंब भाव हो, वहाँ दृष्टांत अलंकार होता है। जैसे सुख दुख के मधुर मिलन से यह जीवन हो परिपूरन, फिर घन में ओझल हो शशि, फिर शशि में ओझल हो घन। मैं नहीं चाहता चिर सुख, मैं नहीं चाहता चिर दुख, सुख दुख की खेल मिचौली, खोले जीवन अपना मुख। सुमित्रा नंदन पंत की ये पंक्तियाँ। यहाँ सुख दुख और शशि घन में बिंब प्रतिबिंब भाव है।
संदेह। जहाँ उपमेय में उपमान का संदेह हो वहाँ संदेह अलंकार होता है। सारी बीच नारी की नारी बीच सारी, सारी ही की नारी है, सारी ही की नारी है कि नारी ही की सारी है। यह मुख है या चंद्र है। ग्यारहवां देखते भ्रांतिमान अलंकार। सादृश्य के कारण एक वस्तु को दूसरी वस्तु मान लेना ही भ्रांतिमान है। नाक का मोती अधर की कांति से, बीच दाड़िम का समझ कर भ्रांति से। देखकर सहसा हुआ शुक मौन है, सोचता है अनसुक यह कौन है। स्पष्टीकरण। यहाँ नाक में तोते का और दंत पंक्ति में अनार के दाने का भ्रम हुआ है, अतः भ्रांतिमान अलंकार।
पथिक चले चकित चित भागी, फूल्यो देखि पलास बन समहुँ समुझु दवागी। स्पष्टीकरण। पुष्पित पलाश वन को देखकर पलाश के फूल बहुत लाल होते हैं, उसे दाग दावाग्नि जंगल की आग समझ समझ डर से फिर घर लौट आते हैं। Thank you.